डिप्रेशन का शिकार लोगों के लिए भविश्य एस्ट्रो सेंटर ने वेलकम इन लाइफ प्रोग्राम लॉंच किया है जिसमें काउंसलिंग कर जीवन को उत्सा से फरा जा रहा है विशेशक्य का मानना है डिप्रेशन और निराश होनी की वज़र से ग्रैन अक्षत्र भी खराब होते हैं जिससे निराशा के दौर से व्यक्ति को भार निकाला जा सकता है भविश्य एस्ट्रो सेंटर 17 शॉपिंग सेंटर गौतम नगर में वेलकम इन लाइफ प्रोग्राम चल रहा है जिसमें जीवन में हताश से घेरे लोगों की फ्री काउंसलिंग की जा रही है एस्ट्रो सेंटर के प्रमुक संजे जैन का कहना है कि आज कल हर आयू वर्ग में डिप्रेशन की समस्या है जो आत्म हत्याओं में बदल रही है जीवन में हताशा की मूल वज़ा ग्रेन अक्षत्रो का भारी होना है डिप्रेशन का शिकार लोगों को आध्यात्मिक बना कर ग्रेन अक्षत्रो का निदान कर डिप्रेशन से मुक्त कराया जा सकता है इसलिए सेंटर पर वेलकम इन लाइफ प्रोग्राम शुरू किया गया है वेलकम इन लाइफ भविश एसोर्च सेंटर का एक नया आयोजन है नया प्रोग्राम ये उन लोगों के लिए है जो बेसिकलि एक डिप्रेशन मोड से गुजर रहे होते हैं आप रोश पेपर में पढ़ते हैं दुख होता है हमको कि माने बोल दिया कि मोबाइल यूज नहीं करना है बच्ची ने आत्मत्य कर ली पापा ने कहा बजार नहीं जाना है बच्चे ने आत्मत्य कर ली ये आखर क्यों हो रहा है, क्या है mode, इसके पीछे कौन से ग्रहों की स्थिथियां बनती हैं, क्यों ऐसा होता है, कहां willpower की कमी है, संगर्श संताओं की कमी है, उन सारे चीजों को analysis करकर, ऐसे लोगों को हम कितना बहतर बना सकते हैं, आध्यात्मे के हिसाब से, ग्रहों के हिसा बिल्कुल फ्री है मैं केवल यह चाहता हूं कि हम ऐसे लोगों को बचाएं उनको आगे बढ़ाएं आज का यूथ है यह यूथ आगे बढ़ेगा तो देश के लिए कुछ काम करेगा तो यह आत्मत्या नहीं होना चाहिए छोटी छोटी सी बात पर तो कहीं ने कहीं पेरेंट पर देखे के जो भी व्यक्ति हैं उनकी उमर कोई सी भी हो उनका कोई सी भी स्थितिया हो वो हमसे मिल सकते हैं ऑनलाइन भी इस वसे तरह संभन में बात की जा सकते हैं भविश्य एस्ट्रो सेंटर के इस प्रोग्राम को खासा रिस्पॉंस मिल रहा है लोगों की काउंसलिंग के बहतर परिणाम मिल रहे है बीरो रिपोर्ट हाथवे BTV News भोपाल